हेलो दोस्तों, मैं AmitKumar फिर से एक नए शब्द के साथ आप लोगों के सामने उपस्थित हूँ। देखते हैं आज का हमारा शब्द क्या है। CircleofIllumination यानी कि प्रदीप्ति वृत्त। पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं, फिर समझते हैं थोड़ा सा। पृथ्वी पर दिन एवं रात को विभाजित करने वाले वृत्त को प्रदीप्ति वृत्त कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी अर्थ है। थोड़ी देर के लिए मान लें कि इधर से लाइट आ रही है, हमारा सन इस ओर है। यहाँ पर आधा हिस्सा प्रकाश में है पृथ्वी का, आधा हिस्सा अंधकार में है। इन दोनों हिस्सों को एक सर्किल विभाजित करेगा, यानी कि कोई तो ऐसा सर्किल होगा जो दिन और रात को आपस में काटेगा, उसी सर्किल को कहते हैं प्रदीप्ति वृत्त। ये जो आपकी पिक्चर है इसमें सन कर्क रेखा पर लंबवत है, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री, जीरो डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री यदि आप नॉर्थ की तरफ जाएंगे तो आपको कर्क रेखा मिलेगी। तो इस फोटो में सूर्य कर्क रेखा के ऊपर लंबवत चमक रहा है। वहीं आप देख पा रहे होंगे कि जो CircleofIllumination वो साढ़े तेईस डिग्री एक्सिस से पीछे हट गया है, जो इस बात को प्रमाणित कर रहा है कि ये जो पिक्चर है इस पिक्चर में सन की जो स्थिति है वो कर्क रेखा के ऊपर लंबवत है। अब यहाँ पर थोड़ा सा एक वीडियो देखते हैं, फिर समझते हैं चीज़ों को अच्छे से। ये देखिए, ये हमारी अर्थ है और ये रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पर। इसी पर आप यदि ध्यान दें, इधर से जो सन है वो इस पर लाइट डाल रहा है, तो आधा हिस्सा अर्थ का चमक रहा है और आधे हिस्से पर रात है। इसी दिन और रात को जो एक सर्किल विभाजित करेगा अर्थ के चारों ओर, इसी को कहेंगे द CircleofIllumination. यानी कि ये अर्थ है, इधर थोड़ी देर के लिए सपोज कर ले हमारा सन है, तो सन प्रत्येक समय इसके आधे हिस्से को प्रकाशित करेगा, इधर आधा हिस्सा अंधकार में रहेगा और उसके बीच से जो सर्किल यदि मैं ऐसे खींच दूं जो दिन और रात को अलग करेगा, उसी को कहेंगे प्रदीप्ति वृत्त। अब इससे जुड़े हुए कुछ जो तथ्य हैं उनको एक बार देख लेते हैं। इससे जुड़े हुए जो हमारे कुछ सवाल हैं। नंबर एक, फर्स्ट जो क्वेश्चन है, how much part of the earth is lighted every moment, यानी कि प्रत्येक समय या प्रत्येक क्षण की यदि मैं बात करूं तो पृथ्वी का कितना हिस्सा प्रकाश में रहता है या चमकता है।
यहाँ पर आप कल्पना कीजिए, ये हमारी अर्थ रोटेट कर रही है, इधर हमारा सन है और इसके चारों ओर भी ये रिवॉल्व कर रही है। तो किसी भी क्षण यदि कोई बात करे, हर समय पृथ्वी का आधा हिस्सा लाइटेड रहेगा, प्रकाश में रहेगा, वो कोई भी टाइम हो, कोई भी क्षण हो। तो यहाँ से हमारा पहला जवाब मिल गया है कि किसी भी समय पृथ्वी का आधा हिस्सा प्रकाश में रहेगा और आधा हिस्सा अंधकार में रहेगा। सेकंड क्वेश्चन पर नजर डालते हैं, is the state of illumination circle certain, यानी कि जो प्रदीप्ति वृत्त है अर्थ के ऊपर, क्या इसकी स्थिति निश्चित है, फिक्स है या निरंतर बदलती रहेगी? आप इस बात को थोड़ा सोच कर रखें या सोचें इस चीज़ पर, क्या पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है, फिक्स है? सिंपल सी बात है कि वो अपने अक्ष पर निरंतर रोटेट कर रही है। दूसरा सवाल, क्या अर्थ सूर्य के चारों ओर घूम रही है या एक ही जगह रुककर अपने अक्ष पर घूम रही है? तो दोनों चीज़ें हमारी क्लियर हैं, यानी कि पृथ्वी अपने अक्ष पर भी घूम रही है, दूसरा सूर्य के चारों ओर भी घूम रही है। इसका सीधा सा अर्थ ये है कि पृथ्वी सूर्य के सापेक्ष अपनी स्थिति को निरंतर परिवर्तित कर रही है, जिसके चलते हमारा जो CircleofIllumination है या इल्यूमिनेशन जो सर्किल है वो निरंतर चेंज होता रहेगा, उसकी स्थिति फिक्स नहीं होगी। समझते हैं इसको। सपोज करें हमारा अक्ष है और ये जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है, यदि सन इधर है इस प्रकार से, ये मकर रेखा, ये कर्क रेखा, यदि सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होगा यहां पर, और यदि सन कर्क रेखा पर लंबवत होगा, दोनों स्थिति में देख लें, यानी कि सूर्य जीरो डिग्री अक्षांश से साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश की ओर यदि मौजूद है, कर्क रेखा पर है, मौजूद है, तो हमारा जो CircleofIllumination है यहां से साढ़े तेईस डिग्री पीछे हट जाएगा, यहां इसी प्रकार से साढ़े तेईस डिग्री यहां पर आ जाएगा, तो हमारा CircleofIllumination यहां पर होगा। क्लियर। और वहीं यदि सन जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पर लंबवत है तो ध्रुवों पर लगभग जीरो डिग्री का कोण बनाएगा और हमारा जो CircleofIllumination है वो ध्रुवों के ऊपर से जाएगा। कब? जबकि हमारा सन विषुवत रेखा पर लंबवत होगा, उस दौरान CircleofIllumination ध्रुवों के ऊपर से गुजरेगा। जैसे जैसे सूर्य की स्थिति बदलेगी CircleofIllumination भी चेंज होगा। तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं।
Does it divide a latitude into two equal parts? क्या यह किसी अक्षांश रेखा को हमेशा हमेशा दो बराबर हिस्सों में बांटेगा या नहीं? सोचकर बताएं। ये हमारी अर्थ है। तो जो हमारी विषुवत रेखा है, ये जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, CircleofIllumination हमेशा हमेशा इसको दो बराबर हिस्सों में बांटेगा, यानी कि यहां से सर्किल गुजरे या यहां से गुजरे या यहां से गुजरे, जो हमारी विषुवत रेखा है वो बिल्कुल एकदम इक्वल पार्ट्स में बटेगी, दो बराबर हिस्सों में बटेगी। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही अक्षांश होगा जिसको हमेशा हमेशा हर मोमेंट पर CircleofIllumination दो बराबर हिस्सों में बांटेगा, वो होगा हमारा विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा या जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। तो चलिए, हमने आज समझा है द CircleofIllumination को। आज अपनी क्लास को यहीं रोकते हैं, कल फिर मिलते हैं एक नए शब्द के साथ। थैंक यू, धन्यवाद।